आजाद और लोकतांत्रिक देश भारत के दो राज्य अपनी अपनी सीमाओं को लेकर आपस में लड़ रहे हैं। वहां हिंसा हो रही है, आम लोग और पुलिस वाले मर रहे हैं, पुलिस की बंदूकें गरज रही हैं और ग्रामीणों की लाठियां। और उसके अलावा भी बहुत कुछ ऐसा हो रहा है जो शर्मनाक है। इसी पर बात करेंगे और बात उस फोटो जर्नलिस्ट की भी करेंगे जिसने एक ग्रामीण को पैरों से कूट कूट कर मार डाला। नमस्कार, मेरा नाम है अनुराग मिश्रा और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। असम में सब कुछ ठीक नहीं है, वहां से हिंसा और आगजनी की तस्वीरें लगातार आ रही हैं। उसी के बीच एक फोटो जर्नलिस्ट का बेहद बर्बर और दिल दहला देने वाला वीडियो सामने आया है। उस वीडियो में सबसे पहले वो फोटो जर्नलिस्ट और कुछ पुलिस वाले गांव से बाहर की ओर भागते हुए नजर आते हैं। फिर उनके पीछे एक आदमी डंडा लेकर दौड़ता हुआ नजर आता है। जैसे ही वो आदमी गांव से बाहर आता है, पुलिस वाले उसको घेर लेते हैं और डंडों से पीटते हैं। वो जमीन पर गिर पड़ता है और इस बीच वो फोटो जर्नलिस्ट उसकी तरफ लपकता है और उस आदमी की छाती पर कूदने लगता है। फिर पुलिस वाले उसको खींचते हैं, लेकिन फिर से वो जाकर उसे लात से मारता है और पुलिस उस फोटो जर्नलिस्ट को खींचती है और कैमरा उस आदमी के ऊपर जाता है। उस आदमी की छाती से खून निकल रहा होता है और शायद उसकी मौत हो चुकी होती है। बाद में पुलिस ये कंफर्म करती है कि वो मर गया है। अब पुलिस ने उस फोटोग्राफर को गिरफ्तार कर लिया है। उसका नाम विजय शंकर बनिया है, जो Darrang में जिला कमिश्नर के ऑफिस में काम कर रहा है। इस घटना में दो आम लोगों की पुलिस की गोली लगने से मौत हो गई है और 9 पुलिस वाले भी गंभीर रूप से जख्मी हो गए हैं। अब सवाल यह है कि इस दंगे का और इस बवाल का कारण क्या है। ये असम और मिजोरम के बीच सीमा विवाद को लेकर है और ये कोई आज अचानक से जन्मा विवाद नहीं है, ये अंग्रेजों के समय से ही चला आ रहा है और ये विवाद हमेशा से ही हिंसक रहा है। ब्रिटिश शासकों ने 19वीं शताब्दी की शुरुआत में पूर्वोत्तर भारत में अपना दबदबा बढ़ाया था। उन्होंने असम का इस्तेमाल इस क्षेत्र में जनजातियों के पास मौजूद हिस्से पर कब्जा करने के लिए किया था। तब तो वो राज्यों में नहीं बटे, लेकिन स्वतंत्रता मिलने के बाद असम के पास पूर्वोत्तर का सबसे बड़ा हिस्सा था। इसके बाद असम से 4 राज्य निकले, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय और मिजोरम। इन राज्यों की सीमा को संवैधानिक तरीके से परिभाषित किया गया था, क्योंकि इनमें से प्रत्येक को असम से काट कर बनाया गया था। हालांकि नागालैंड, मेघालय और मिजोरम के लोगों का मानना है कि उन्हें उस जमीन से वंचित किया गया है, तो जो उनके पास पहले ही मौजूद थी, जो उनकी पहले मालिकाना हक वाली थी। अंग्रेजों के समय तो हल्की फुल्की झड़पें हुई, लेकिन 1857 के बाद असम और मिजोरम की सीमा पर विवाद हिंसा के साथ होने लगा। इसके साथ ही असम की नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश और मेघालय की लगती सीमा पर भी झड़पें होने लगी। इस विवाद को सुलझाने के लिए बॉर्डर कमीशन बनाए गए थे, लेकिन अब लोग इन कमीशनों की सिफारिशों को मानने के लिए तैयार नहीं हैं। खासकर मिजोरम के विधायकों का कहना है कि 1875 में तय की गई सीमा वास्तविक है, क्योंकि यह मिजो नेताओं और ब्रिटिश सरकार के बीच सहमति के साथ बनाई गई थी। इसके बाद 1975 में जब सीमा दोबारा बनाई गई तो मिजो नेताओं के साथ विचार विमर्श नहीं किया गया और इसकी वजह से यह जबरदस्ती थोपी गई सीमा है और इसी के चलते विवाद शुरू हो गया और हाल ही में यह विवाद और गहराने लगा है। यह विवाद पिछले वर्ष बढ़ा था। यह तब शुरू हुआ था जब असम में भाजपा की सरकार थी और अब भी है, और अब पड़ोसी राज्य मिजोरम में बीजेपी का मिजो नेशनल फ्रंट की अगुवाई वाली सरकार के साथ गठबंधन है। यानी दोनों राज्यों में भाजपा समर्थित सरकारें हैं, फिर भी दोनों राज्य लड़ रहे हैं। खासकर मिजोरम में जहां गठबंधन तो है, लेकिन वो गठबंधन किसी दबाव की तरह काम नहीं कर रहा है, क्योंकि एमएनएफ खुद में पूर्ण बहुमत में है। मिजोरम का मानना है कि सीमा का निर्धारण 1875 की अधिसूचना के आधार पर होना चाहिए। मिजोरम के नेता 1933 की अधिसूचना को स्वीकार नहीं करते हैं। उनका कहना है कि इसमें मिजोरम के समाज की सलाह नहीं ली गई थी। वहीं असम सरकार 1933 के सीमांकन को स्वीकार करती है। इसी के परिणाम स्वरूप दोनों राज्यों के बीच विवाद चला आ रहा है। फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहिए जनता जंक्शन। शुक्रिया।